नमस्कार, Lead India में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। दुनिया में देश दो तरह की व्यवस्थाओं से चलते हैं, एक लोकशाही और दूसरा तानाशाही। आज तो ज़्यादातर लोकशाही चलती है, लेकिन दुनिया के कुछ तानाशाह ऐसे भी हुए हैं जिन्होंने अपने राज में लोगों को बहुत सताया, लेकिन जब पासा पलटा तब उनके बहुत बुरे अंजाम हुए। हिटलर, मुसोलिनी, माओ ऐसे ही बहुत सारे तानाशाह हैं जिनके बारे में आपने बहुत कुछ सुना होगा। उनकी क्रूरता की बहुत आपको कहानियां सुनने को मिली होंगी। लेकिन आज हम बात कर रहे हैं इटली के तानाशाह मुसोलिनी की। बेनिटो मुसोलिनी का जन्म 29 जुलाई 1883 को इटली के प्रिदापियो गांव में हुआ था। मुसोलिनी ने अपना करियर एक टीचर के तौर पर शुरू किया था, लेकिन बाद में वो राजनीति में आ गए और इटली के तानाशाह बन गए। वो नेशनल फासिस्ट पार्टी के नेता बने। काफी साल मुसोलिनी ने अपने विरोधियों को दबा कर रखा, लेकिन एक दिन विरोधियों को मौका मिला और आज ही के दिन यानी 28 अप्रैल 1945 को बेनिटो मुसोलिनी की गोली मारकर हत्या कर दी गई। इतना ही नहीं बल्कि उन्हें मारकर उल्टा लटका दिया गया। साथ में उनकी प्रेमिका क्लारेटा पेटाची भी मारी गई। बेनिटो मुसोलिनी इटली का तानाशाह था। दूसरे विश्व युद्ध में मुसोलिनी ने एपेक्स कंट्रीज का साथ दिया था। युद्ध के दौरान उन्होंने कहा था कि अगर वो युद्ध का मैदान छोड़कर भागे तो उनको गोली मार दी जाए, लेकिन जब ऐसा हुआ और वो हारे तो वो अपनी प्रेमिका के साथ अपनी जान बचाकर सेफ जोन की तरफ भागने लगे। बात 28 अप्रैल 1945 की है, जब वो स्विट्जरलैंड की तरफ बढ़ रहे थे। तभी उनके विरोधियों ने उन्हें और उनकी प्रेमिका के साथ-साथ 14 अन्य समर्थकों को घेर लिया और उनको गोली मार दी। इसके बाद सभी शवों को लाद कर मिलान शहर के पियाजाले लोरेटो चौक पर लाया गया। ये वही चौक था जहां उन्होंने 8 महीने पहले अपने 15 विरोधियों को मौत के घाट उतार दिया था। मुसोलिनी के लिए लोगों में इतनी नफरत थी कि उनके शव के साथ लोगों ने बहुत बुरा व्यवहार किया। एक महिला ने मुसोलिनी के सिर में 5 गोली मारी और अपने 5 बच्चों की मौत का बदला लिया। एक व्यक्ति ने मुसोलिनी के मुंह में मरा हुआ चूहा डाल दिया। उन सब के शवों के साथ भीड़ ने तब तक बुरा बर्ताव किया जब तक कि उन्हें तसल्ली नहीं मिल गई। आखिरी में भीड़ ने उन सभी शवों को उल्टा लटका दिया। यही होता है कि आप दुनिया में क्या कमा कर ले जाते हैं, अपनी ताकत का कैसे इस्तेमाल करते हैं। लोग अपने काम से ही लोगों का प्यार और सम्मान पाते हैं और अपने काम से ही नफरत पाते हैं।
इस वीडियो को LIKE करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।